हेलो गाइज तो आप सभी का स्काइव यू के एडुकेशन में फिर से स्वागत है तो आज हम डिस्क्रिस करने वाले हैं इन हेलिटेंस ऑफ वन जीन का पार्ट फाइफ तो जो ओडिटी चार वीडियो लिक्चर है मैंने या मेरी चैनल में डाल दी है अगर आपको देखना हो तो मेरी चैनल में जाके देख सकते हो और आपको उसके डिस्क्रिप्स अने लिंक भी मिल जाए तो अब आगे का जो पॉशन है वो हम डिस्क्रिस करेंगे तो वन बाइफ फोर इस्टू वन बाइटू इस्टू वन बाइफ पोर रेश्यो ओफ क्यापिटल टी इस्टू क्य जो मैं इस्टू बोल रहा हूं। hattej quando it's you सहें और मैंने आगे के लेक्टे में सायध जैं बोला है तो sorry मैं यहां पर और गज्यू सीसरे से स्यूं इस्टू ही समझ रहे तो इस तो mathematical condensable, तो यह क्या बोल रहा है, यह जो ratio है न, capital T, capital T, is to capital T, small T, is to small T, small T, तो यहाँ पर मैंने जैसे की आगे भी इसके पहले वाले वीडियो में भी बताया है, कि जो capital T, capital T है, वो 4 में से 1 plant मिल रहा है, तो आपको क्या मिलेगा, 1 by 2 मिलेगा न, then, small T, small T है, वो 4 में से 1 plant मिल रहा है, यह इसका ratio, okay, is mathematical condensable to the form of binomial expression, okay, तो यह जो binomial expression है, उसमें भी हम रखेंगे, तब भी यही ratio मिलेगा हमको, यह वाला ratio है न, वही, okay, तो जो binomial expression की जो formula है, वो ऐसी होती है, यह formula है, binomial का meaning ही वो हता है, कि ग्रू ग्रूप को जोड़ना, यह एक group है, और यह एक group है, यह दोनों group को जुड़ा हुआ है, प्लस science है, यह एक group है, यह दोनों को जुड़ा हुआ है, प्लस science है, binomial की यह formula है, जैसे कि जो gametophyte से, उसमें जो capital T है, और जो small T है, उसका chance कितना है, तो 50% chance है, मैंने इसके पिले वाले वी युडियो में भी बताया है कि capital T का expression होना, और small T का expression होना, half of chance है, मिन्स कि इसका भी 50% chance है, उसका भी 50% chance है, मिन्स कि equal frequency of 1 by 2, half chance है, दोनों का half of chance है, गेमिटूफाइट्स को express करने का, तो expression is expanded as given below, तो यहाँ पे मैंने, अब मेरी जो mathematics आती है, मैंने उस हिसाब से मैंने आपको सुमझाने की try की है, तो 1 A plus B square is equal to, यह binomial expression, यह binomial की formula है, इस formula को आप देखोगे, फिर इसको आपको इसमें रखना है, capital T और small t, okay, then 1 A plus B square is equal to A plus B, A plus B, okay, तो यह दो बार लिखा है, multiply किया है, then इसको यहाँ पे हम आगे proceed करेंगी यह formula को, तो A square plus 2 A B plus B square, यह कैसे है, A A square, B B, B square, then क्या आएगा, A B और B, तो यहाँ पे A square और यह A B और B A, okay, तो यहाँ पे कितने होएं दो होएं ना, इसलिए यहाँ पे 2 A B दिखाया, okay, तो A square plus 2 A B plus B square, okay, बस यही आपको एक sort formula याद रखनी है, और जो capital T और small t यहाँ पे हमको रखना है, okay, और उसके आपको frequency मिल जाएगा राम से, okay, तो जो यहाँ पे 1 by 2 capital T plus 1 by 2 small t, क्योंकि उसकी जो equal frequency है, वो 1 by 2 है, यहाँ मैंने दिखाया है, square, यही same formula है, अब यहीं same formula में क्या किया है, यही यहाँ पे हमने दिखाया कि 1 by 2 capital T plus 1 by 2 small t, दो बार लिखाया, multiplied, 1 by 2 capital T, 1 by 2 small t, okay, तो अब यहाँ पे हम क्या करना है, यहाँ पे अब देखो, A, A, square, okay, तो यह दोनों को जूनना है, यह 1 by 2 capital T multiply 1 by 2 capital T, ओके, फिर यहाँ पे 2 क्या से आयागा कि 1 by 2 capital T plus 1 by 2 small t, ओके, आप यहाँ पे इसको A और इसको B, इसे जम सम ले लोंगे, तो आपको आसान इसे समझ में आ जाएगा, ओके, देन प्लास 1 by 2 small t, यह दोनों square, 1 by 2 small t multiplied 1 by 2 small t, ओके, देन यह दोनों उठ गए, इसको निकाल दिया गया, ओके, देन यह जो हुआ, इसको हम 1 by 2, 1 by 2 है, तो 1 by 2 multiplied 1 by 2, तो क्या आयागा, 1 by 4 आयागा न, ओके, 1 by 4 capital T capital T plus 1 by 2 capital T small t, क्यों 1 by 2, यहाँ पर यह दो दो तो गए, तो यहाँ पर 1 by 2 आये, और capital T small t आये, plus 1 by 2, 1 by 2, 1 by 4 capital T capital T, हमने square नहीं किया, यहाँ पर यहाँ पर हमको देखना है, उसका ratio इसलिए हमने square नहीं किया, तो यह capital T, capital T, capital T small t, small t, small t, और यह जो ratio आ रहा है, यही same ratio यहाँ पर भी आ रहा है, हमने जब वो उपनेट square में देखा, वो same ही आया, आया न, ओके, तो यहाँ पर mathematical formula, binomial formula हम apply करते, तो भी भी यही ratio आ रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हूं, ओके, I hope so आपको यह formula समझ में आई होगी, ओके, then, Mendel self-pollinated the F2 plant and found that VAR F2 plant continue to generate VAR plant in F3 and F4 generation, he concluded that the genotype of VAR was homozygous, small D, small D, यह क्या मिल रहा है कि हमको जैसे कि पता है कि F2 plant में क्या मिल रहा है हमको, F2 जो generation है, उसमें capital T, capital T, capital T, small D, small D, small D, तो यह द्वार plant है, उसको क्या किया गिया, continuously उसको self-pollinated किया गिया, तो यह capital T, capital T है, capital T, capital T, हम panet square बना कर देखेंगी, यहाँ पे, तो क्या मिलेगा हमको, sorry, small D, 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 three generation में भी हमको द्वार plant ही मिलेगा, ओके, तेन उसको F4 generation में भी यही उसको, हमने आगे self-pollinate करवाया, तो भी यही, small D, small D, small D, homozygous recessive gene express हो रहा है, और द्वार plant ही मिल रहा है, तो यह conclude that the genotype of dwarf, तो उसने किया, conclude कि जो द्वार का जो जो जीनो टाइप है, वो homozygous recessive है, क्योंकि हमको पता है कि small letter को हम क्या denote करते हैं, recessive gene, तो यह क्या हुआ, small D, small D, okay, तो यहाँ पे बहुत ही असान सा lecture में ने बढ़ाने की ट्राई की है, अपी बी में आपको एक बार वो binomial formula है, वो समझा देती हूं कि यह क्या हो रहा हुआ, आपको basically क्या रखना है याद, A, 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 square, okay, then A, B, plus B, A, B, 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 square, okay, तो यह क्या हुआ, 2, A, B, plus B, square, okay, यह आपको याद होगा, पूरा formula, तो आप आसान इसे उसमें रख पाऊगे, okay, then 1 by 2 T, plus 1 by 2 small t, square, okay, then 1 by T, plus small t, 1 by 2 capital T, plus 1 by 2 small t, okay, guys, I hope so, कि आपको समझ में आया होगा, कि मैं क्या कर रही हूँ, आपको ना समझ में आया है, तो आप इस पर post करके, अपने इस साब से लिखो, तो आपको समझ में आयेगा, okay, then capital T, capital T, 1 by 2, 1 by 2, capital T, capital T, okay, plus 2AB यहाँ पर हम डायरेक लिख रहे हैं, इसी यह 2 तो आप आगे रखी दिया, then 1 by 2 तो capital T का आये गई, cross 1 by 2 small t, okay, plus, यहाँ पर मैंने plus किया है, okay, then क्या आएगा, 1 by 2, cross 1 by 2 small t, small t, यह दुन, इसका multiply किया, okay, तो यहाँ पर हमको क्या मिल रहा है, 1 by 4, okay, 2 cross 2, 2 के साथ 2 multiply करेंगे, कितना में लिगा 4, capital T, capital D, यहाँ पर इसको यह नहीं लिखना, capital D, capital D, okay, then यह दुनों गई, 10 यहाँ पर क्या आएगा, क्या बच्चा, 1 by 2, capital T, small t, okay, 10 plus, और यह क्या हुआ, 1 by 4, 2 multiplied by 2, चार हुआ न, small t, small t, okay, तो यह क्या ratio मिल गया न, mathematically भी, तो यही equation आपकी side book में भी दिया है, आप देख सकते हो, उसमें साइद आपको नहीं समझ में आएगा, पर यहाँ पर मैंने आपको समझा दिया है, आसान फासा में, ओके, ओके guys, तो यहाँ पर आपको confused नहीं होना है, जराबी यह equation की वज़र से ही, मैंने आपका वीडियो लेक्चर, थोड़ा सा लंबा चलाने की ट्राइक क्यों की है, क्योंकि आपको समझ में आएग यह equation क्या है, कुछ नहीं बहुत ही simple equation है, थोड़ा सा mathematic logic लगा हो गई, तो आपको आसान इसे समझ में आजाएगा, ओके, ओके guys, and thank you for watching.